नमस्कार मैं विकास कुमार मील आज का हमारा टोपिक है तटवर्ती मैदानी परदेश जैसा कि हम लोग पहले पढ़ चुके हैं भारत की भोतिक परदेशों के बारे में और भारत की भोतिक परदेशों को पांच भागों में विभाजित किया था हम लोगों ने पहला था उत्री परवर्तिय परदेश दूसरा था मद्यवर्ति मैदानी परदेश तीसरा प्राय दीपिये पठारी परदेश चोथा तटवर्ति मैदानी परदेश और पांच्वा था दीपिये परदेश भारत के इन भोतिक परदेशों में तटवर्ती मदानी परदेश का महतोपन स्थान है तटवर्ती मदानी परदेश की अगर बात की जाए तो ये गुजरात के सोराष्ट से दक्षिन का अंतिम पॉइंट कन्या कुमारी तक और पुर्वी तट की बात की जाए तो ये ओडिसा से कन्या कुमारी तक इसका विश्टार है जैसा कि मान्चित्र के माध्यम से हम देख पा रहे हैं सोराश्ट्र से नीचे काठियावाड़ तठ है फिर कोंकर्ड तठीय मैदान है फिर कनारा तठीय मैदान फिर मालावार तटी मदान अंतिता कन्या कुमारी तक है उसके पसाद कन्या कुमारी से अगर पुर्व की और बात की जाए तो कोरो मंडल तटी मदान काकिनडा तटी मदान तटवर्ती मदानों का अगर प्रादेशिक विभाजन किया जाए तो इसे उत्तर से दक्षिन की ओर दो विवागों में विवाजित किया जा सकता है पुर्वी तत्वरती मदान को पहला है उसमें काकिनडा तत्वरती मदान और दूसरा है कोरो मंडल तत्वरती मदान काकिनाडा जो तट्टी मदान है उसकी अगर बात की जाए तो महान नदी से कशना नदी तक जो तटवर्ती मदान है उसे काकिनाडा तटी मदान कहा जाता है उडिसा उत्री अंदर परदेश में ये विस्तरत है इसके उत्री भाग में इसके उत्री भाग को हम उत्री सरकार या गोल कुंडा का तट भी कह सकते हैं इस उत्री सरकार या गोल कुंडा तट का जो विस्तार है वह महानदी से गोदावरी नदी तक है यहां उडिसा का उतकल का मैदान स्थित है दक्षिन में आंदरा का मैदान इसके दक्षिन में स्थित है दूसरा है कोरो मंडल तटी मैदान कोरो मंडल तटी मैदान का जो विस्तार है वह कर्शना नदी से दक्षिन के पॉइंट कन्या कुमारी तक है यह दक्षिनी आंदर प्रदेश और तम्मिलाडू में विस्तार लिये हैं यह कावेरी नदी के डेल्टा के पास अधिक चोड़े मदान यहां मिलते हैं कहने का तात्री यह है कि कोरो मंदल तटिय मदान के पास जो चोड़े हैं उनका विस्तार कावेरी नदी के पास कावेरी नदी के डेल्टा के पास अधिक है अगला है पस्चमी तट्यय मैधान प्रादेशिक दस्ट्रिकों से अगर उत्तर सिर्धशन की और पस्चमी तट्यय मैधान को अगर बांटा जाएं तो चार भाग को में इनको बाआ शकते हैं पहला है काठिया वार तट्यय मैदान यह सुराश्टे से सूरत तक इसका विस्तार है और गुजरात की तटिया भाग मिश्थित है यह लगभग 80-100 किलोमेटर तक चोड़ा है दूसरा है कोंकर्ण तटिया मदान यह दमन से गवा तक श्थित है और इसे पस्ट्रमी तटिया मदान को कहते हैं कोंकर्ण तटिया मदान ये मुखित है माराष्ट मिस्तित है अथार्थ कॉंकर तटिये मदान का जो विस्तार है वो माराष्ट राजिये में अधिक है तीसरा है कनारा तटिये मदान गोवा से मेंगलोर तक इस पश्चमी तटिये मदान को कनारा तटिये मदान भी कहा जाता है इसका विस्तार दो राजियों में है करनाटक एवं गोवा में इसलिए इसे कनारा तटिये मदान भी कहा जाता है अंतता जो अंतिम है पस्टिम तट्य मदान का उपभाग मालावार तट्य मदान ये मेंगलोर से कन्या कुमारी दक्षिन्तम पॉइंट जो कन्या कुमारी है उसके मद्दे ये है मालावार तट्य मदान इस्थित है ये मुख्यत है केरल में इस्थित है करनाटा कुछ भाग भ धेन किया अगले टोपिक में एक नए रूपरे का एक साथ मिलते हैं धेनेवाद